Hello guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम 7 दिसंबर तक के सभी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF और मंथली PDF चाहते हैं तो इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट में या फिर डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके पा सकते हैं। साथ ही आप गूगल प्ले स्टोर से करंट अफेयर्स फंड ऐप को भी इंस्टॉल कर लीजिए, क्योंकि जो भी हमारा PDF मटेरियल है इसमें आपको करंट अफेयर्स के साथ साथ स्ट्रेटेजी की भी प्रोवाइड कराते हैं। ये सभी मटेरियल आपको हमारी करंट अफेयर्स फंडा ऐप पर ही उपलब्ध हो पाएगा। हमारे PDF कोर्स संबंधित यदि आपको कोई भी डाउट है, कुछ भी आप पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। सबसे पहले आज का क्वेश्चन देख लेते हैं, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना है। What is the new digital currency introduced by the Reserve Bank of India called? भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा शुरू की गई नई डिजिटल मुद्रा क्या कहलाती है? ऑप्शंस आपके सामने हैं e rupee, e wallet, digi rupee या फिर इजी रूपी। तो जल्दी से आप कमेंट बॉक्स में आंसर कर दीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में आंसर कीजिएगा, काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है। Which city will host Technotex 2023? कौन सा शहर टेक्नोटेक्स 2023 की मेजबानी करेगा? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा मुंबई। तो आपको जानना चाहिए international exhibition and conference on technical textiles, यानी कि शॉर्ट में कहें टेक्नोटेक्स 2023, ये मुंबई में 22 से 24 फरवरी 2023 के बीच आयोजित किया जाएगा। आपको बता दें ये इस एग्जीबिशन का 10वां एडिशन यानी कि संस्करण रहने वाला है। इस इवेंट को ministry of textiles, government of India, federation of Indian chambers of commerce industry यानी कि फिक्की के साथ मिलकर नेशनल टेक्निकल टेक्सटाइल्स मिशन के तहत आयोजित करती है। मुंबई से ही संबंधित एक और महत्वपूर्ण करंट अफेयर हमने देखा था कि वर्ल्ड स्पाइस कांग्रेस ये 16 से 18 फरवरी के बीच मुंबई महाराष्ट्र में आयोजित की जाएगी। International civil aviation day is observed on which day? अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन दिवस किस दिन मनाया जाता है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा दिसंबर 7।
तो आपको जानना चाहिए इंटरनेशनल सिविल एविएशन डे ये हर साल 7 दिसंबर को मनाया जाता है। सबसे पहली बार ये 7 दिसंबर उन्नीस सौ चौरानवे को मनाया गया था, क्योंकि इस दिन जो इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन है इसने फिफ्टीथ एनिवर्सरी मनाई थी। किस इवेंट की? जो convention on international civil aviation है इसके साइनिंग की फिफ्टीथ एनिवर्सरी मनाई थी। आपको जानना चाहिए जो इसका थीम है इंटरनेशनल सिविल एविएशन डे का, यह है advancing innovation for global aviation development. Which bank has become the first bank to launch two new products, loan against deposits and dollar bonds for NRI customers at its branch in Gift City, Gujarat? कौन सा बैंक एनआरआई ग्राहकों के लिए गिफ्ट सिटी गुजरात में अपनी शाखा में दो नए उत्पाद लोन अगेंस्ट डिपॉजिट और डॉलर बॉन्ड लॉन्च करने वाला पहला बैंक बन गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी है आईसीआईसीआई बैंक। तो आपको जानना चाहिए आईसीआईसीआई बैंक ने दो नए प्रोडक्ट्स लॉन्च किए हैं। एक तो है लोन अगेंस्ट डिपॉजिट्स एलएडी, दूसरा है डॉलर बॉन्ड्स। किन के लिए लॉन्च किए हैं? जो एनआरआई कस्टमर्स हैं उनके लिए। कहाँ पर लॉन्च किए हैं? जो गिफ्ट सिटी गुजरात में इसकी ब्रांच है वहाँ पर। और इस तरह से आईसीआईसीआई बैंक की फर्स्ट बैंक बन गया है जो गिफ्ट सिटी में अपनी ब्रांचेस पर इस तरह के प्रोडक्ट्स ऑफर कर रहा है एनआरआई कस्टमर्स के लिए। आपको जानना चाहिए आईसीआईसीआई बैंक के बारे में एमडी एंड सीईओ संदीप बख्शी हैं। हेडक्वार्टर्स मुंबई महाराष्ट्र में है और टैगलाइन है हम हैं ना ख्याल आपका। हाल ही में हमने आईसीआईसीआई बैंक से संबंधित दो महत्वपूर्ण Current Affairs ये जाने कि आईसीआईसीआई बैंक ने जो रियल एस्टेट सेक्टर में कंपनीज हैं उनके लिए अपना स्टैक जो इनिशिएटिव है इसको लॉन्च किया है। स्टैक माने देखिए स्टैक जो है बैंकिंग सॉल्यूशंस का एक सेट है, कई तरह के इनिशिएटिव्स इसके तहत आते हैं। याद रखिएगा स्टैक किससे संबंधित है? आईसीआईसीआई बैंक से संबंधित है। 2021 में आईसीआईसीआई बैंक ने इसे लॉन्च किया था। बैंकिंग सॉल्यूशंस इसमें प्रोवाइड कराए जाते हैं। साथ ही आईसीआईसीआई बैंक ने स्मार्ट वायर जो कि एक इजी ऑनलाइन सॉल्यूशन है इनवर्ड रेमिटेंसेस के लिए, इसको भी हाल ही में लॉन्च किया। ICICI Lombard General Insurance has entered into a bancassurance tie-up with which small finance bank? ICICI Lombard General Insurance ने किस स्मॉल फाइनेंस बैंक के साथ एक बैंक अश्योरेंस टाई अप किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा, A A U small finance bank. तो आपको जानना चाहिए आईसीआईसीआई लोम्बार्ड जनरल इंश्योरेंस ने एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक के साथ बैंक अश्योरेंस टाई अप किया है। बैंक अश्योरेंस का मतलब है कि जो ये एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक है ये अपने कस्टमर्स को आईसीआईसीआई लोम्बार्ड जनरल इंश्योरेंस के जो इंश्योरेंस प्रोडक्ट्स हैं वो ऑफर करेगा।
AU small finance bank की बात करें, MD and CEO Sanjay Agarwal हैं, हेडक्वार्टर्स जयपुर राजस्थान में है। इसकी टैगलाइन है चलो आगे बढ़ें, बदलाव हमसे है। बाकी बात करें आईसीआईसीआई लोम्बार्ड जनरल इंश्योरेंस की, तो MD and CEO Bhargav Das Gupta हैं, हेडक्वार्टर्स मुंबई में है और इसकी टैगलाइन है निभाए वादा। Who has been appointed as the part-time chairperson of the National Statistical Commission of India for a period of 3 years? 3 साल की अवधि के लिए भारतीय राष्ट्रीय सांख्यिकी आयोग के अंशकालिक अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा, Rajeev Lakshman Karandikar. The government of India ने राजीव लक्ष्मण करंदीकर, जो कि प्रोफेसर एमिटस हैं चेन्नई मैथमेटिकल इंस्टीट्यूट CMI में, इनको पार्ट टाइम चेयरपर्सन नियुक्त किया है नेशनल स्टैटिस्टिकल कमीशन में 3 साल के लिए। आपको जानना चाहिए, जैसा कि आपको बताया कि ये चेन्नई मैथमेटिकल इंस्टीट्यूट में प्रोफेसर एमिटस हैं, पहले इसके हेड रहे थे ये, तो इस पर भी अपना कार्य करते रहेंगे। साथ ही ये जो एनएससी का जो पार्ट टाइम चेयरपर्सन वाला जो इनकी पोस्ट है, इसको भी जो है निभाते रहेंगे। आपको जानना चाहिए एनएससी के बारे में, नेशनल स्टैटिस्टिकल कमीशन के बारे में। इसको जून 2005 में डॉक्टर सी रंगराजन कमीशन की रिकमेंडेशन के बाद फॉर्म किया गया था और इसका जो मकसद है वो ये है कि हमारे देश में जो स्टैटिस्टिकल एजेंसीज हैं उनके सामने जो डेटा कलेक्शन से संबंधित जो प्रॉब्लम्स आती हैं उनको रिड्यूस करना। आपको बता दें जो इसके चेयरपर्सन होते हैं इस कमीशन के, एनएससी के, इनका जो स्टेटस होता है वो सेम उनकी तरह होता है जो मिनिस्टर ऑफ स्टेट होते हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया में। Who has been chosen as the new president of the Institute of Cost Accountant of India? भारतीय लागत लेखाकार संस्थान के नए अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा, विजेंद्र शर्मा। तो जानेगा 2022-2023 के लिए विजेंद्र शर्मा को Institute of Cost Accountant of India का नया प्रेसिडेंट बनाया गया है। साथ ही राकेश भल्ला को वाइस प्रेसिडेंट बनाया गया है। आपको जानना चाहिए जो ये Institute of Cost Accountant of India है, ये Union Ministry of Corporate Affairs के जुरिडिक्शन के तहत आता है और इसकी स्थापना 28 मई 1959 को की गई थी। हेडक्वार्टर्स कोलकाता वेस्ट बंगाल में लोकेटेड है। Which two cities are the world's most expensive cities according to the annual Economist Intelligence Unit survey? वार्षिक इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट सर्वेक्षण के अनुसार कौन से दो शहर दुनिया के सबसे महंगे शहर हैं? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी है New York and Singapore.
तो देखिए, इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट यानी कि ई आई यू, इन, इन्होंने एक सर्वे किया है जिसमें बताया कि वर्ल्ड की जो मोस्ट एक्सपेंसिव सिटीज़ हैं ये न्यूयॉर्क और सिंगापुर हैं। आपको बता दें न्यूयॉर्क पहली बार इस रैंकिंग में टॉप पर है। पिछले साल इसराइल का तेल अवीव पहले नंबर पर था, ये अब तीसरे नंबर पर है। और यदि हम चीपेस्ट सिटीज़ की बात करें तो ये सीरिया की कैपिटल डमास्कस है और लीबिया की जो सिटी है ट्रिपोली, ये चीपेस्ट में आती है। साथ ही इन्होंने ये भी बताया कि जो एवरेज कॉस्ट है वर्ल्ड की बिगेस्ट सिटीज़ में रहने के लिए जो एवरेज कॉस्ट, एवरेज कॉस्ट है उसमें 8.1% की जो है बढ़ोतरी देखने के लिए मिली है, ऐसा ये सर्वे कहता है। तो ये आप लिस्ट देख सकते हैं मोस्ट एक्सपेंसिव सिटीज़ की। पहले के दो स्थान न्यूयॉर्क और सिंगापुर के पास हैं, तीसरे नंबर पर तेल अवीव है, उसके बाद हांगकांग है, फिर लॉस एंजल्स है। लीस्ट एक्सपेंसिव सिटी की बात करें तो सबसे जो कम एक्सपेंसिव है वो डमास्कस है, सीरिया, उससे ऊपर फिर त्रिपोली, फिर तेहरान और अहमदाबाद भी देख सकते हैं आप एक सौ पैंसठवें नंबर पर है। एक सौ चौंसठवें नंबर पर चेन्नई है, एक सौ इकसठवें नंबर पर बेंगलोर है। Which bank leads the debit cards market in October 2022 with a 29% share? अक्टूबर 2022 में 29% हिस्सेदारी के साथ किस बैंक का सबसे बड़ा डेबिट कार्ड मार्केट है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही answer option A State Bank of India है। तो आपको जानना चाहिए कि वन लैटिस, जिसे पहले पीजीए लैब्स के नाम से जानते थे, इन्होंने कुछ डेटा रिवील किया है। इसमें इन्होंने बताया कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया सबसे बड़ा डेबिट कार्ड होल्डर है, डेबिट कार्ड मार्केट होल्डर है या फिर शेयर होल्डर है आप कह सकते हैं। यानी कि जो हमारे देश में जो डेबिट कार्ड्स का सबसे ज़्यादा डिस्ट्रीब्यूशन है वो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया द्वारा ही किया गया है। और ये इन्होंने आंकड़े दिखाए अक्टूबर 2022 के। तो 29% शेयर है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का डेबिट कार्ड्स मार्केट में। वहीं अगर हम क्रेडिट क्रेडिट कार्ड्स मार्केट की बात करें तो इसमें सबसे ज़्यादा शेयर है H D F C bank का 21%। उसके बाद फिर एस बी आई कार्ड है, फिर आई सी आई सी आई बैंक है, फिर एक्सिस बैंक है, फिर आर बी एल बैंक है, फिर कोटक महिंद्रा बैंक है। साथ ही आपको ये जानना चाहिए जो डेबिट कार्ड मार्केट है इसमें तो पी एस यू बैंक ही जो है सबसे ज़्यादा शेयर होल्डर हैं, सबसे ज़्यादा इन्हीं के पास है, ठीक है, लायंस शेयर इन्हीं के पास है। लेकिन अगर हम क्रेडिट कार्ड की बात करें तो इसमें प्राइवेट सेक्टर काफ़ी ऊपर है। जैसे कि आप देखें प्राइवेट सेक्टर के जो बैंक है जैसे कोटक महिंद्रा बैंक है, आर बी एल बैंक है, इन्होंने year on year on year growth अच्छी की है। कोटक महिंद्रा बैंक ने 76% ही की है और आर बी एल बैंक ने 32% की की है।
वहीं आपको ये जानना चाहिए कि जो डेबिट कार्ड्स मार्केट की बात करें तो एसबीआई और आईसीआईसीआई बैंक इन्होंने negative year on year growth achieve की है माइनस थ्री परसेंट की। हालांकि फिर भी एसबीआई जो है डेबिट कार्ड्स मार्केट में जो है डोमिनेटिंग पोजीशन पर है। वहीं आपको जानना चाहिए कि जो क्रेडिट कार्ड इश्यूअर्स हैं अमेरिकन एक्सप्रेस और सिटी, इन्होंने भी negative year on year growth achieve की है माइनस टेन परसेंट और माइनस फाइव परसेंट की। Bank bank credit grew to what percent in September as per the RBI data. RBI के आंकड़ों के अनुसार सितंबर में बैंक क्रेडिट कितने प्रतिशत तक बढ़ गया? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है 17.2%। तो देखिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने क्वार्टरली स्टैटिस्टिक्स जारी की हैं डिपॉजिट और क्रेडिट से संबंधित, जिसमें बैंक की जो क्रेडिट ग्रोथ है यानी कि ऋण देने की जो क्षमता है उसके बारे में बात हो रही है। तो ये बताया कि एनुअल बेसिस पर अगर हम सितंबर तक बात करें तो 17.2% की ग्रोथ देखने के लिए मिली है जो बैंक द्वारा क्रेडिट दिया जाता है उसमें, और जबकि इससे पिछले क्वार्टर में 14.2% थी। और अगर हम एक साल पहले की बात करें सितंबर तक तो ये केवल 7% थी। वहीं उन्होंने बताया कि जो all India credit deposit ratio है ये भी बढ़ा है सितंबर 2022 तक 74.8% रहा है, जबकि इससे पहला जो क्वार्टर था उसमें 73.5% था और एक साल पहले 70% था। साथ ही उन्होंने बताया कि जो अगर हम ग्रोथ की बात करें इन टर्म्स ऑफ डिपॉजिट तो ये 10.2% तक बढ़ा है सितंबर 2022 में, जबकि एक साल पहले 6.4% था। वहीं जो current and savings deposit growth है ये 8.8% रही है और 9.4% रही है respectively. Who has been appointed Chief Financial Officer of PayU India Payments? PayU India Payments का मुख्य वित्तीय अधिकारी किसे नियुक्त किया गया? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा अरविंद अग्रवाल। तो जानेगा पेयू जो कि फिनटेक एंड पेमेंट आर्म है डच इन्वेस्टमेंट कंपनी प्रोसेस की, तो इन्होंने former chief financial officer of Nykaa Arvind Agarwal इनको अपना चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर नियुक्त किया है, यानी कि इंडिया में जो इनकी ब्रांच है पेयू इंडिया पेमेंट्स के लिए। आपको बता दें ये मनीष गोयल को रिप्लेस करने वाले हैं। IIT Bombay startup incubator Shine signed MOU with which company to support startups? IIT Bombay के स्टार्टअप इंक्यूबेटर शाइन ने स्टार्टअप्स को समर्थन देने के लिए किस कंपनी के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा माइक्रोसॉफ्ट।
तो देखिए शाइन यानी कि society for innovation and entrepreneurship, ये एक अम्ब्रेला ऑर्गेनाइजेशन है, आईआईटी बॉम्बे के तहत आती है और जो स्टार्टअप्स हैं उनको नर्चर करती है, उनको सपोर्ट करती है, उनको एक एनवायरनमेंट प्रोवाइड कराती है ताकि जो भी उनकी इन्वेंशन है वो आगे बढ़ सके। तो इसने एक एमओयू साइन किया है माइक्रोसॉफ्ट के साथ, जिसके तहत दोनों मिलकर जो भी स्टार्टअप्स हैं इस शाइन के तहत इनको सपोर्ट करेंगे। तो इसके तहत जो माइक्रोसॉफ्ट के अलग अलग प्लेटफॉर्म है, जैसे गिटहब है, एम थ्री सिक्सटी फाइव रिसोर्सेज हैं, एजूर प्लेटफॉर्म है, ठीक है, तो इन सबको एक्सेस, इन सब का एक्सेस दिया जाएगा इन सभी स्टार्टअप्स को जो शाइन के अंतर्गत आते हैं। The World Bank will finance 250 million US dollar which country's environment management program. विश्व बैंक किस देश के पर्यावरण प्रबंधन कार्यक्रम के लिए 250 मिलियन अमेरिकी डॉलर का वित्त पोषण करेगा? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा, बांग्लादेश। क्वेश्चन इस तरह से है ये, विच बैंक विल फाइनेंस, माफ कीजिएगा, the World Bank will finance which countries 250 million US dollar environment management program. इस तरह से है ये क्वेश्चन, शब्द थोड़ा आगे पीछे हो गए हैं, माफ कीजिएगा। चलिए आगे देखते हैं। तो देखिए वर्ल्ड बैंक ने यहाँ पर बांग्लादेश में जो इन्वायरमेंट मैनेजमेंट प्रोग्राम है, साथ ही ग्रीन इन्वेस्टमेंट में प्राइवेट सेक्टर पार्टिसिपेशन के लिए जो प्रोग्राम है उसके लिए 250 मिलियन यूएस डॉलर अप्रूव कर दिए हैं। आपको जानना चाहिए इस प्रोजेक्ट का नाम है Bangladesh environmental sustainability and transformation project, यानी कि बेस्ट प्रोजेक्ट। और इसके लिए वर्ल्ड बैंक की तरफ से जो, जो फाइनेंसिंग की सुविधा प्रोवाइड की जाएगी ये दी जाएगी वर्ल्ड बैंक की जो आर्म है इंटरनेशनल डेवलपमेंट एसोसिएशन आईडीए, इसके द्वारा। 30 साल के लिए ये फाइनेंस किया जा रहा है और 5 साल का इसमें ग्रेस पीरियड है। The National Zoological Park New Delhi celebrated International Cheetah Day and Wildlife Conservation Day in collaboration with Central Zoo Authority on which day? राष्ट्रीय प्राणी उद्यान नई दिल्ली ने किस दिन केंद्रीय चिड़ियाघर प्राधिकरण के सहयोग से अंतर्राष्ट्रीय चीता दिवस और वन्य जीव संरक्षण दिवस मनाया है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन बी रहेगा नवंबर 4। तो देखिए national zoological park New Delhi, जिसे दिल्ली जू कहते हैं, इन्होंने international cheetah day and wildlife conservation day ये बनाया है सेंट्रल जू अथॉरिटी के साथ मिलकर 4 नवंबर को। अब अगर आप इसको देखेंगे न्यूज़पेपर या फिर पीआईबी में बहुत लंबा आर्टिकल लिखा हुआ है, पर जानने के लिए उसमें इतना कुछ नहीं है। अलग अलग जो स्पीच देते हैं उसी वही लिखी रहती है कि इस मौके पर इन्होंने ये कहा ये कहा। इसमें जानने के लिए आपके लिए केवल इतना ही था।
Which state has launched one district one sport on the lines of the highly successful one district one product scheme of the government? किस राज्य ने सरकार की अत्यधिक सफल वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट योजना की तर्ज पर one district one sport launch किया है? सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा, उत्तर प्रदेश। देखिए आप यहाँ पर देख भी सकते हैं वन डिस्ट्रिक्ट वन स्पोर्ट के तहत जैसे सबसे लास्ट में देखिए लॉन टेनिस, तो प्रयागराज में जो है लॉन टेनिस पर ज़्यादा जोर दिया जाएगा। इसी तरह कन्नौज में देखिए कबड्डी, बांदा में शूटिंग, फिर पीलीभीत में स्विमिंग, हाथरस में फुटबॉल, इस तरह से। चलिए जानते हैं इसके बारे में। तो देखिए उत्तर प्रदेश में स्पोर्ट्स एंड स्पोर्ट पर्सन्स को प्रमोट करने के लिए चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ ने वन डिस्ट्रिक्ट वन स्पोर्ट इस स्कीम को लॉन्च किया है। आपको बता दें इससे पहले यहाँ की राज्य सरकार ने one district one product scheme को लॉन्च किया हुआ है और काफ़ी सफल भी वो रही है। तो इसके तहत उत्तर प्रदेश के सेवेंटी फाइव डिस्ट्रिक्ट्स में हर एक डिस्ट्रिक्ट में एक स्पोर्ट को आइडेंटिफाई किया जाएगा जिसका वहाँ पर ज़्यादा बोलबाला है और उसको आइडेंटिफाई किया जाएगा और उसी पर ज़्यादा जोर डाला जाएगा कि जो वहाँ के टैलेंट है, जो वहाँ का यूथ है, वो ज़्यादा से ज़्यादा उस उस स्पोर्ट्स इवेंट में एक्सेल करे ताकि वो district, state, national, international level पर जो है भारत को रिप्रेजेंट कर सके। Which beverage firm has partnered with Adani Digital Labs for product sampling consumer insights? किस बेवरेज फर्म ने उत्पाद नमूनाकरण उपभोक्ता अंतर्दृष्टि के लिए अडानी डिजिटल लैब्स के साथ भागीदारी की है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा, कोका कोला। तो जानिएगा कोका कोला इंडिया, इन्होंने अडानी ग्रुप की जो सब्सिडरी है अडानी डिजिटल लैब्स, इसके साथ पार्टनरशिप की है ताकि जो कंज्यूमर के साथ इसकी जो रीच बनी हुई है उसको और सुदृढ़ किया जा सके, उसको और मजबूत बनाया जा सके। आपको बता दें इस प्रोग्राम के तहत या फिर इस पार्टनरशिप के तहत जो कोका कोला के जो फैंटा एप्पल डिलाइट है, चार्ज्ड बाय थम्स अप, इस तरह के जो पोर्टफोलियो हैं तो इनकी सैम्पलिंग की जा सकेगी जो भी एयरपोर्ट्स हैं उन पर। अच्छा, आपको कोका कोला के बारे में यहाँ पर जानना चाहिए। कोका कोला को इन्वेंट किया था नाइनटीन सेंचुरी में जॉन स्थित पेम्बरटन के द्वारा अटलांटा जॉर्जिया में। अच्छा, 2019 में ब्रेक फ्री फ्रॉम प्लास्टिक, इन्होंने कोका कोला को सिंगल बिगेस्ट प्लास्टिक पोल्यूटर बताया था पूरे वर्ल्ड में। एक्चुअली हुआ क्या था, बहत्तर हज़ार पाँच सौ इकतालीस वॉलंटियर्स ने चार लाख छिहत्तर हज़ार चार सौ तेईस पीसेस ऑफ प्लास्टिक वेस्ट जो है कलेक्ट किए। इनमें से ग्यारह हज़ार सात सौ बत्तीस पीसेस ऐसे थे जिन पर कोका कोला का लेबल लगा हुआ था, जिसमें कि दसानी, स्प्राइट, फैंटा ब्रांड्स ये सभी शामिल हैं। तो और कहाँ पर किया था इन्होंने ये? सैंतीस कंट्रीज अक्रॉस फोर कॉन्टिनेंट्स यहाँ से कलेक्ट किया था इन्होंने ये सब जितना भी वेस्ट है इसको।
अच्छा, यहाँ पर ना इस तरह के क्वेश्चन भी पूछ लेते हैं जैसे कि ये किसका ब्रांड है, है ना, इस तरह से, जैसे पेप्सिको है, है ना, पेप्सिको का ब्रांड ये पेप्सी है, और माउंटेन ड्यू भी उसी का ही ब्रांड है, लेस चिप्स भी उसी का ब्रांड है। तो इस तरह से भी क्वेश्चन पूछ लेते हैं, असाइनमेंट क्वेश्चन में डाल देंगे। Which state signed MOU with BSE and NSE to promote MS, uh, MSMEs to access capital markets? पूंजी बाजार तक पहुंचने के लिए एमएसएमई को बढ़ावा देने के लिए किस राज्य ने बीएसई और एनएसई के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए? सही आंसर ऑप्शन ए है उड़ीसा। तो जानिएगा उड़ीसा ने एक एमओयू साइन किया है बीएसई और एनएसई के साथ ताकि जो लोकल एमएसएमईज हैं उनको प्रमोट किया जा सके। तो देखिए इसके तहत जो बीएसई है और एनएसई है ये उड़ीसा में जो भी एमएसएमईज हैं, है ना, तो उनको ट्रेनिंग देंगे, उनको एजुकेशन देंगे ताकि वो लिस्ट हो सकें और उनकी जो फाइनेंशियल क्रेडिबिलिटी है वो बढ़ सके। लिस्टिंग तो आप समझते होंगे ना, शेयर मार्केट में लिस्टिंग, तो वो लिस्टिंग हो सके उसके लिए ट्रेनिंग उनको प्रोवाइड की जाएगी। Which startup bagged award in Climathon 2022? Climathon 2022 में किस स्टार्टअप को पुरस्कार मिला है? सही आंसर ऑप्शन बी है ट्री टेक। तो देखिए ग्रीन स्टार्टअप है, केरल से है ये, तो इसको क्लाइमेथॉन 2022 में अवार्ड दिया गया है, ये फर्स्ट आया है इसमें। इसका नाम है ट्री टेक। 5 लाख रुपए की प्राइस मनी इसको मिली है। और आपको बता दें इन्होंने लाइफ ऑन लैंड इस कैटेगरी के तहत ये अवार्ड जीता है। Which country has topped the list of nations at the highest risk of violence according to the report by the US think tank Early Warning Project? US think tank Early Warning Project की रिपोर्ट के अनुसार कौन सा देश हिंसा के उच्चतम जोखिम वाले देशों की सूची में सबसे ऊपर है? सही आंसर ऑप्शन सी है पाकिस्तान। तो देखिएगा लगातार तीसरी बार पाकिस्तान ने उन सभी देशों की लिस्ट में अपनी जगह बनाई है, टॉप पर कायम रहा है। जो इस तरह के देश हैं जहाँ पर जो है मास किलिंग्स हो जाती हैं, वायलेंस हो जाता है, टेरर हो जाता है, इस तरह के जो नेशंस की लिस्ट है तो उसमें पाकिस्तान ने अपना टॉप स्थान बनाया हुआ है, पूरी मेहनत की हुई है। और US think tank Early Warning Project द्वारा रिपोर्ट जारी की गई है। और इसमें अगर हम अदर एशियन नेशंस की बात करें तो टॉप टेन में म्यांमार इंक्लूड है सेकंड पोजीशन पर, उसके बाद फिर यमन है थर्ड पोजीशन पर। आपको पता है जो ये अर्ली वार्निंग प्रोजेक्ट है जॉइंट इनिशिएटिव है Simon Schwartz Center for the Prevention of Genocide at the United States Holocaust Memorial Museum and Dickey Center for International Understanding at Dartmouth College, इनके बीच में।
India and which country signed an agreement on a comprehensive migration and mobility partnership? Bharat और किस देश ने व्यापक प्रवासन और गतिशीलता साझेदारी पर एक समझौते पर हस्ताक्षर किए? सही आंसर ऑप्शन सी है जर्मनी। देखिए महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, याद रखिएगा इसको। Republic of India and government of the Federal Republic of Germany, इन्होंने एक एग्रीमेंट साइन किया है, किससे संबंधित? Comprehensive migration and mobility partnership, इससे संबंधित। तो ये एग्रीमेंट मैं देख रहा था तो इसमें इस तरह का मतलब हमारे उद्देश्य से एग्जाम प्रोस्पेक्टिव से कुछ ऐसा जानने के लिए नहीं है, केवल इतना आपको याद रखना है कि भारत ने किसके साथ ये जो माइग्रेशन एंड मोबिलिटी पार्टनरशिप है ये साइन की है, तो जर्मनी के साथ की है। बाकी जर्मनी के बारे में बेसिक डिटेल जान लेते हैं। कैपिटल बर्लिन है, करेंसी यूरो है, प्रेसिडेंट है यहाँ के फ्रैंक वॉल्टर स्टेनमेयर और यहाँ के जो चांसलर हैं ओलाफ स्कोल्ज हैं। As per the Centre for Monitoring Indian Economy CMIE, India's unemployment unemployment rate rose to what percent in November? Centre for Monitoring Indian Economy के अनुसार नवंबर में भारत की बेरोजगारी दर कितने प्रतिशत हो गई? सही आंसर ऑप्शन ए है आठ प्रतिशत। देखिए इस तरह के क्वेश्चंस भी आपके एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं कि बेरोजगारी की प्रतिशत क्या रही या फिर महंगाई की प्रतिशत कितनी रही, तो इन पर आप विशेष जोर दिया कीजिए। तो इंडिया की जो अनएम्प्लॉयमेंट रेट है नवंबर के महीने ये आठ प्रतिशत तक बढ़ गई है, पिछले तीन महीनों में हाईएस्ट है ये। प्रीवियस मंथ में तो seven point seven seven percent थी, ऐसा बताया Centre for Monitoring Indian Economy C M I E ने। अर्बन अनएम्प्लॉयमेंट रेट में eight point nine six percent का इजाफा देखने के लिए मिला नवंबर में, प्रीवियस मंथ में seven point two one percent थी। वहीं रूरल अनएम्प्लॉयमेंट रेट ये तो कम हो गया है, seven point five five percent हो गया है, ठीक है, जबकि पिछले महीने eight point zero four percent था। तो रूरल अनएम्प्लॉयमेंट रेट में तो गिरावट देखने के लिए मिली है, लेकिन जो अर्बन अनएम्प्लॉयमेंट रेट है उसमें जो है बढ़ोतरी देखने के लिए मिली है। Which Indian city was ranked twenty second in the Prime Global Cities Index quarter three twenty twenty two? Prime Global Cities Index quarter three twenty twenty two में किस भारतीय शहर को बाईसवां स्थान मिला? सही आंसर ऑप्शन ए मुंबई है। तो जानेगा London based property consultant firm है नाइट फ्रैंक, तो इन्होंने अपने जो इनका annual price appreciation of premium residential properties इससे संबंधित जो ग्लोबल इंडेक्स होता है इसमें मुंबई को बाईसवीं पोजीशन दी है। इसमें बताते हैं कि जो प्रीमियम रेजिडेंशियल प्रॉपर्टीज़ है ना बड़े बड़े शहरों में, तो उनमें एनुअली कितना प्रतिशत जो है प्राइस बढ़ोतरी देखने के लिए मिली है। जो रेजिडेंशियल प्रॉपर्टीज़ हैं उनमें उनकी जो कीमत है वो बढ़ोतरी देखने के लिए मिली है, ये बताते हैं ये इस इंडेक्स में। तो मुंबई इस पोजीशन इस मामले में बाईसवें नंबर पर है।
तो 45 प्लस सिटीज़ वर्ल्ड वाइड इन्होंने इस इंडेक्स में ली हैं। आपको बता दें जो इसका नाम है इंडेक्स का, ये प्राइम ग्लोबल सिटीज़ इंडेक्स। तो ये थर्ड क्वार्टर की बात कर रहे हैं हम, जुलाई से सितंबर के बीच में। तो मुंबई है इसमें, बेंगलुरु की बात करें और 27 नंबर पर है, न्यू दिल्ली की बात करें तो 36 पोजीशन पर है। और इन तीनों ही सिटीज़ में जो एवरेज एनुअल प्राइस है इन रेजिडेंशियल प्रॉपर्टीज़ का, ये इसमें बढ़ोतरी देखने के लिए मिली है। मुंबई में 4.8% ईयर ऑन ईयर ग्रोथ देखने के लिए मिली, बेंगलुरु में 3.3%, न्यू दिल्ली में 1.2%। आपको बता दें सबसे फास्टेस्ट जहां पर बढ़ोतरी देखने के लिए मिली है, देखिए the city with the fastest rising prime prices in the year to quarter three 2022, ये रही दुबई। इसमें भी आप देख सकते हैं पहले नंबर पर दुबई है, फिर है मियामी, फिर है टोक्यो, फिर लॉस एंजलिस, फिर Gold Coast. Previous assignment questions के आंसर अब हम देखेंगे। What does EBLR stand for in the banking context? External benchmark based lending rates. Who was declared the CEO of the year at ET Startup Awards 2022? Nayaka's Falguni Nair. Who was declared Startup of the Year at ET Startup Awards 2022? Answer is Razorpay. Who was declared the Social Enterprise at ET Startup Awards 2022? Answer is Mani Kishore Vajipayajula, ये को फाउंडर एंड सीईओ है बनियान नेशन के। Which bank has appointed Kaizad Bharucha as Deputy Managing Director HDFC Bank? How much salt consumption does the World Health Organization recommend per person per day? Answer is 5 gram. BJP leader and Chief Minister of Gujarat Bhupendra Patel is running for assembly elections in the state from which constituency? Answer is Ghatlodia. और आप में से कई एस्पिरेंट्स ने बिल्कुल सही आंसर दिया है। इसी तरह से पार्टिसिपेट करते रहिए। चलिए आज के असाइनमेंट क्वेश्चंस देखेंगे। काफ़ी अच्छे क्वेश्चन हैं, आंसर करने की कोशिश कीजिएगा। Lake Pichola is located in which city? Which French news magazine annually presents the Ballon d'Or award? Football से संबंधित है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, बताइएगा। PM Narendra Modi is registered voter in which constituency in Ahmedabad? A first of its kind tribal winter festival was held in which district of Jammu and Kashmir? Which has become the first state to get true 5G in each of the 33 district headquarters? India is developing small modular reactors with up to megawatt capacity to fulfill its commitment to clean energy transition. The Delhi High Court recently passed an interim order to prevent the unlawful use of which Bollywood star's name, image and voice. काफ़ी अच्छे क्वेश्चन है, ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में पार्टिसिपेट कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में आंसर कीजिएगा।
साथ ही Current Affairs Funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पर हमारे Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें। अपने दोस्तों के साथ, फेलो एस्पिरेंट के साथ हमारे Current Affairs को शेयर जरूर करें। आज का ये सेशन आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। Thank you guys.